हे गाइस, देखो आप लोगों ने देखा होगा कुछ दिनों से Affle india जैसे स्टॉक्स में काफ़ी ज़्यादा गिरावट देखने को मिल रहा। Affle india में सारे आईटी स्टॉक्स तो ऑलरेडी गिर चुके हैं, जितने अच्छे अच्छे वाले आईटी स्टॉक्स को गिरना था गिर चुके हैं, लेकिन कुछ ऐसे आईटी स्टॉक्स थे जो बचे हुए थे। अब देखेंगे यहाँ पर आज के रेट में ढाई परसेंट बाजार गिरा है। हालांकि रिकवरी को अगर हम छोड़ देंगे तो आज के रेट में भी ये चार से पाँच परसेंट टूट चुका था, जो कि बहुत खतरनाक है भाई। मतलब ये स्टॉक पंद्रह सौ रुपये से आपको देखो पंद्रह सौ रुपये का शेयर था, इसका लो था सेवन सिक्सटी थ्री, लेकिन अभी देखोगे इसका जो हाई आपको बताया जा रहा है fifty two week high one thousand five hundred one one. अभी जो इसका लो आपको बताया जा रहा है अभी जो अभी करंट में चल रहा है वन थाउजेंड फिफ्टी टू रुपीज़ का, और आज का जो इसने लो बनाया है ना वो तो और भी देखने लायक है यहाँ पर वन थाउजेंड थर्टीन रुपीज़, पाँच सौ रुपये का सीधा सीधा डिफरेंस देखने को मिल रहा, पाँच सौ रुपये, जो कि बहुत बड़ी चीज़ होती है। और ये स्टॉक अगर देखोगे तो अभी गिरना शुरू किया है इसने, अब कहाँ पर जाके रुकेगा ये बोलना मुश्किल है, लेकिन भाई यही मतलब इससे ज़्यादा गिरना नहीं चाहिए था यहाँ पर स्टॉक को। अगर आप देखोगे तो इससे ज़्यादा स्टॉक को गिरना नहीं चाहिए, लेकिन मार्केट का प्रेशर किसी से भी कुछ भी करवा सकता है। जब विप्रो जैसा स्टॉक 35% गिर सकता है, आप सोच लो जिसने केवल टेन थाउजेंड से, केवल टेन थाउजेंड रुपीज़ से एट हंड्रेड करोड़ बना के दिया है शेयर होल्डर्स को, वो कंपनी अगर मान लेते हैं कि 35% गिर सकता है तो फिर उसके सामने Affle india क्या चीज़ है भाई। जो तीन लाख करोड़ की कंपनी वाली कंपनी और Affle india केवल मान लेते हैं थर्टीन थाउजेंड या फोर्टीन थाउजेंड करोड़ की, अ, मार्केट कैप वाली कंपनी, तो इसकी उसके सामने तो ये कुछ भी नहीं है। तो सोच लो जब वैसी कंपनी गिर सकती है तो यहाँ पर भी आपको मार्केट में गिरावट देखने को मिल सकता है। रीज़न, रीज़न मैं आपको बता दूं, दो रीज़न देखने को मिल सकते हैं। पहला, निफ्टी आईटी इंडेक्स पूरी तरीके से गिर रहा है इस वजह से अब बोलेंगे, और दूसरा ये अब क्यों गिरना स्टार्ट हुआ, क्योंकि इसके क्वार्टर नतीजे आने वाले हैं, क्वार्टर नतीजे आने वाले हैं यहाँ पर। जैसे यहाँ पर देखेंगे ये है एनएसई का ऑफिशियल वेबसाइट, यहाँ पर अगर आप जाकर देखोगे तो आपको जाना होगा कंपनी इन्फॉर्मेशन में। कंपनी इन्फॉर्मेशन में अगर आप जाइएगा तो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा, यहाँ पर बोर्ड मीटिंग में आपको पता चलता है कि भाई कब क्या होने वाला है। फाइनेंशियल रिजल्ट आपको बताया जा रहा है फोर्टीन मई टू थाउजेंड ट्वेंटी टू। तो रिजल्ट अब सब कुछ डिपेंड करता है कंपनी के रिजल्ट पे। देखो आईटी कंपनी के जितने, देखो आईटी सेक्टर के जितने भी कंपनी थे सारे कंपनी के रिजल्ट कमजोर आए हैं। इस वजह से जब इसका रिजल्ट का जो टाइम है सामने आने लगा तो ये स्टॉक्स में भी वीकनेस देखने को मिल गया। अब देखो मैं बोलना शुरू करता हूँ, अमेजॉन का रिजल्ट बहुत ख़राब था, जिसके कारण ना अमेजॉन का स्टॉक गिरा नहीं है, गिरा नहीं है, स्टॉक पिटा है और बहुत बुरी तरीके से पिटा है। एक दिन में 14% का गिरावट। अमेजॉन का मतलब बात समझ में आती है, दुनिया की सबसे बड़ी कंपनी, मतलब पूरे वर्ल्ड का सबसे बड़ी कंपनी आप सोच सकते हो, वो कंपनी एक दिन में 14% गिरा। रीज़न केवल क्वार्टर रिजल्ट था।
सोच सकते हो। अगर और भी अगर आप देखोगे एप्पल वगैरह हो गए हैं बहुत अच्छे अच्छे, आप देख सकते हो मेटा की बात कर लेते हैं, वो कितना थर्टी फोर्टी परसेंट अच्छे अच्छे स्टॉक्स वहाँ पर करेक्ट हुए हैं। तो वो तो बात हो गया। विप्रो का जब result, Wipro, Infosys, TCS, L N T, ये सारे कंपनी को जब रिजल्ट आए हैं तो क्या ये सारे स्टॉक्स crash हुए कि नहीं crash हुए, और अच्छे अच्छे वैल्यूएशन पे crash हुआ है। टीसीएस को भी ये, अ, मतलब कम से कम तो उसको भी 1 लाख करोड़ का मार्केट कैप का नुकसान हुआ होगा। विप्रो को भी लगभग, मतलब 80,000 करोड़ से लेके 1 लाख करोड़ तक का मार्केट कैप का नुकसान हुआ होगा। और, अ, क्या बोलते हैं इन्फोसिस को। तो ये सभी कंपनियों में आपको वीकनेस देखने को मिला है। अब तो ये कंपनी का रिजल्ट आने वाला है, इस वजह से इस कंपनी में पहले से ही गिरावट देखने को मिला है, क्योंकि मार्केट को ऐसा लग रहा है, ऐसा फील हो रहा है कि मे बी नंबर कमज़ोर हो सकते हैं। और यहाँ पर देखोगे क्वार्टर रिजल्ट की बात कर लेते हैं, ये है Affle india। अब Affle india की ये है क्वार्टर रिजल्ट। क्वार्टर रिजल्ट में अगर आप देखोगे तो अभी दिसंबर का है जो कि मार्च का आने वाला है। अब दिसंबर में Affle india ने क्या कर दिखाया है देखो, 62 करोड़ का प्रॉफिट, मतलब पहले इतना प्रॉफिट कभी हुआ ही नहीं था। 59 करोड़ था, लेकिन 62 करोड़ उससे भी ज़्यादा है। मतलब कंपनी ने जो पिछले क्वार्टर में, जो दिसंबर में कंपनी ने प्रॉफिट कर दिखाया था वो रिकॉर्ड हाई प्रॉफिट था, बहुत दमदार अच्छा शानदार प्रॉफिट था कंपनी ने जो प्रॉफिट करके दिखाया। इसके बावजूद, इसके बावजूद स्टॉक जो है अभी गिरना स्टार्ट हो रहा है, क्योंकि मार्च के नंबर सभी कंपनियों के खराब हैं। कंपनी के रिजल्ट अच्छे हो या बुरे हो वो तो बाद में देखेंगे ना। केपीआईटी की बात कर लेते हैं, इसका रिजल्ट तो अच्छा था, क्वार्टर रिजल्ट तो अच्छा था। देखोगे नीचे अगर आप देखोगे तो ये है क्वार्टर रिजल्ट, ये क्वार्टर रिजल्ट। अब ये क्वार्टर रिजल्ट में अगर आप देख, ध्यान से देखिएगा तो ये है मार्च और ये है मार्च, ये दिसंबर आपको देखने को मिल जाएगा। तो ये क्वार्टर, क्वार्टर एंड क्वार्टर और ये ईयर ऑन ईयर, आप चाहो तो दोनों फोकस कर सकते हैं यहाँ पर। अब दोनों अगर आप यहाँ पर फोकस करते हैं तो कंपनी का जो नेट प्रॉफिट था 52 करोड़ से 79 करोड़ और पिछले क्वार्टर में 70 करोड़ से 79 करोड़। तो ईयर ऑन ईयर और क्वार्टर ऑन क्वार्टर दोनों तरफ से तो कंपनी ने शानदार प्रॉफिट करके दिखाया है ना। लेकिन फिर भी केपीआईटी का स्टॉक गिरा हुआ है कि नहीं गिरा हुआ है? और थोड़ा बहुत नहीं, बहुत बुरी तरीके से गिरा हुआ है कि नहीं गिरा हुआ है? हाँ, बहुत बुरी तरीके से गिरा हुआ है। तो ये आप देख सकते हो केपीआईटी, जो कि आठ सौ रुपये का हाई था ये स्टॉक का, आठ सौ रुपये। अच्छे रिजल्ट होने के बावजूद पिछले क्वार्टर में भी, इस क्वार्टर में भी अच्छे रिजल्ट होने के बावजूद आठ सौ रुपये का स्टॉक आपको फोर हंड्रेड एटी फोर रुपीज़ मिल रहा है। तो ये कुछ ऐसे रीज़न है जिसकी वजह से Affle india में गिरावट देखने को मिला। और तीसरा रीज़न मैं आपको बता दूं कि Affle india में और क्यों गिरावट देखने को मिला, भाई फॉरेन और डोमेस्टिक वालों ने, ये दो लोगों ने खुले बाजार में बहुत बड़ा माल बेचा है, बहुत बड़ा माल बेचा है और ये सारा माल पब्लिक ने खरीदा है। और इन दोनों ने जब माल बेचा है तो मार्केट में और ज़्यादा वीकनेस क्रिएट हो गया। प-, पहले प-, अ, फॉरेन वालों के पास और डोमेस्टिक वालों के पास काफ़ी बड़ी हिस्सेदारी थी। पहले पब्लिक के पास केवल 11% ही दिया जाता था, पब्लिक को 11% का हिस्सेदारी दिया गया था। अब पब्लिक के पास 18% से ज़्यादा हिस्सेदारी है। पिछले एक दो क्वार्टर से फॉरेन वाले डोमेस्टिक वाले कंटिन्यू माल बेच रहे हैं यहाँ पर Affle india में, लेकिन फिर भी पब्लिक अगर देखोगे तो हर बार जब भी यहाँ पर होता है तो पब्लिक माल खरीद लेती है यहाँ पर। तो ये वो कुछ रीज़न थे जिसकी वजह से आपको गिरावट देखने को मिला।
IT sector में कोई भी ऐसा IT company आपको नहीं देखने को मिलेगा जो पिटा नहीं है, और जब सारे स्टॉक्स पिटे हैं तो इसकी भी बारी आ चुकी होगी, सोच लो। लेकिन देखो मुझे क्या लगता है, मैं देखो मैं खुद बताने की कोशिश कर रहा हूँ मुझे क्या लगता है, ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है। तो मुझे लगता है कि Affle india में आपको बहुत बड़ा गिरावट देखने को नहीं मिलेगा। पाँच दस परसेंट स्टॉक थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो सकता है यहाँ से, लेकिन bottom इसी के आजू बाजू है। Bottom पाँच दस परसेंट में ही छुपा हुआ है। जब यहाँ से स्टॉक भागेगा ना तो पचास सौ परसेंट का रिटर्न निकाल के देगा। तो सौ रुपये कमाने के लिए दस रुपये का रिस्क ले सकते हैं, लेकिन सौ रुपये कमाने के लिए नब्बे रुपये का रिस्क नहीं ले सकते। तो bottom इसके पाँच दस परसेंट के आजू बाजू है और यहीं पर अगर आप ख़रीदना स्टार्ट करोगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। इंतज़ार मत करो कि और गिरेगा गिरेगा बाज़ार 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 बाज़ार, ये सब करते रहोगे तो फंस जाओगे। और फिर देखो मैं आपको बोलूँगा कि नुकसान लोगों को दोनों तरफ से होता है, जब स्टॉक गिरता है तो भी, जब स्टॉक भागता है तो भी। अब लोग बोलेंगे सर स्टॉक भागता है तो प्रॉफिट हो गया ना, नुकसान कैसे हो गया? उनके बारे में सोच लीजिए जो लोग डर से गिरते बाजार में स्टॉक बेच दिए होंगे और सोच रहे होंगे कि जब बाजार, अ, रिकवर होना स्टार्ट होगा तो खरीदूंगा। तो क्या उनको मतलब कैसे उनको पता चलेगा कि भाई रिकवर हो रहा है करके? कोई बताएगा, ये सही तरीके से रिसर्च करेंगे तभी ना। तो वो करते क्या है, यहाँ पर मा-, माल बाय करते हैं और यहाँ पर माल बेच देते हैं, ये हो जाता है। और जब स्टॉक ऊपर रिकवर कर जाता है तो फिर यहाँ पर बाय करने की कोशिश करते हैं। बात समझ में आ रही है? तो जब आपने यहाँ पर ही आपको ख़रीदना है तो जब गिर रहा स्टॉक तो इतना आपको बेयर करना पड़ेगा। सॉरी फंडामेंटल टेक्निकल नहीं बताया क्योंकि ये, ये सारी चीज़ें आपको बहुत सारे लोगों ने और बहुत बार मैंने खुद भी बता रखा है इस वजह से। तो और अगर आप स्टॉक मार्केट में नहीं हैं तो अपना डीमेट अकाउंट एंजल में ओपन कर सकते हो, जहाँ पर आपका डीमेट अकाउंट बिल्कुल फ्री, डिलीवरी चार्जेस फ्री, केवल ट्वेंटी रुपीज़ लगेगा, वो भी इंट्राडे में। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, मिनटों में जाकर अपना डीमेट अकाउंट वगैरह ओपन कर सकते हो बिल्कुल फ्री में।